Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So जैसे कि आपको पता होगा कि आज HP board of school education ने ऑफिशियल आंसर की जो है वो अपलोड कर दी गई है। hp tet 2020 जो ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त को एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था, तो उसकी ऑफिशियल जो आंसर की है वो अपलोड कर दी गई है आज, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये सीरीज़, ये नॉन मेडिकल एचपी, ये नॉन मेडिकल की आंसर की है, राइट। यहाँ पे तो नॉन मेडिकल का यहाँ पे देख सकते हो ये सीरीज़ ए का जो ऑफिशियल यहाँ पे आंसर की है, ठीक है, वो आप चेक कर सकते हो, मैच कर सकते हो आप कौन कौन से आपकी जो सीरीज़ होगी वो आप वहाँ पे मैच कर लेना अपने क्वेश्चन। ये सीरीज़ ए है। नेक्स्ट ये आपके पास है सीरीज़ बी, ठीक है, नॉन मेडिकल की सीरीज़ बी की ऑफिशियल आंसर की। नेक्स्ट आपके पास है सीरीज़ सी की यहाँ पे ऑफिशियल आंसर की देख सकते हैं आप। और नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे डी सीरीज़ की आंसर की, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता होगा हमने सीरीज़ ए का जो मैथमेटिक्स सेक्शन था उसका डिटेल एनालिसिस किया था, राइट। जो क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फर्स्ट से लेके वन ट्वेंटी क्वेश्चन जो है वो हमने सॉल्व किए थे, ठीक है। उसका अगर आपको वो आंसर की आप देखना चाहते हैं तो उसको उसकी वीडियो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हर क्वेश्चन जो हमने सॉल्व किया था बिल्कुल एक्यूरेट है, ठीक है। आप चाहे चेक कर सकते हो, एक एक क्वेश्चन जो हमने सॉल्व किया था मैथमेटिक्स सेक्शन का वो इस आंसर की से मैच कर रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे देख सकते हो आप नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन से, ठीक है, नाइन्टी फर्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे, हाँ नाइन्टी फर्स्ट से लेके आपका वन ट्वेंटी तक, ठीक है, बिल्कुल वही आंसर की है जो हमने वहाँ पे डिस्कस की थी, ठीक है। और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ये जो वन ज़ीरो सेवन क्वेश्चन है इसका आपको ग्रेस मार्क मिलेगी। क्यों मिलेगी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि यहाँ पे क्वेश्चन था वन ज़ीरो सेवन का, वन का क्यूब प्लस टू का क्यूब प्लस थ्री का क्यूब प्लस फोर का स्क्वायर। यहाँ के यहाँ पे होना क्या था, फोर का क्यूब आना था यहाँ पे, ठीक है। सो बस इतनी सी मिस्टेक है, लेकिन आंसर फिर भी इसका सी था, ठीक है, क्यूब आना था यहाँ पे, सी था, लेकिन फिर भी इस छोटी सी गलती से इन्होंने इसकी इस क्वेश्चन के लिए आपको ग्रेस मार्क जो है वो इसकी आपको मिल जाएगी, राइट। सो आई होप आप जो भी आपका सीरीज़ रहा होगा आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। So thanks for watching this video.